तो ये चैप्टर है force and laws of motion के बारे में। तो पिछले चैप्टर में हमने मोशन के बारे में जाना था कि ऑब्जेक्ट कोई स्ट्रेट लाइन में चल रही हो तो उसकी पोजीशन के बारे में जाना था, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और इसके अलावा यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन के बारे में जाना था। लेकिन कारण नहीं अभी तक हमने डिस्कवर किया पिछले चैप्टर में कि मोशन किस मोशन का कारण क्या है होने का। तो अगर स्पीड चेंज हो रही है टाइम के साथ तो क्यों हो रही है? क्या किसी मोशन के लिए कॉज भी चाहिए उसको होने के लिए? और नेचर जो कॉज जो अगर होने का कारण है या कॉज है उसकी क्या, किस तरह की नेचर हो सकती है? तो इस तरह के क्वेश्चंस और जो हमारी उत्सुकता है, क्यूरियोसिटी है, वो इस चैप्टर में हम उसको समझ जा, मतलब शांत करने की कोशिश करते हैं। काफ़ी सेंचुरीज तक जो मोशन के बारे में जो और उसके कारण जो कॉज है मोशन का, पजल रहे साइंटिस्ट और फिलोसफर्स। तो जैसे कोई बॉल है, अगर उसको थोड़ा सा हम हिट कर देते हैं तो वो हमेशा के लिए नहीं मूव करती, थोड़ी देर बाद रुक जाती है। तो हम ये हमारी ऑब्जर्वेशन रही कि जो नेचुरल स्टेट जो एक ऑब्जेक्ट की है होती है वो रेस्ट रहती है। रेस्ट का मतलब मूव ना करना, जीरो स्पीड उसकी होना। तो जो बिलीफ ये तब तक था जब तक गैलीलियो गैलीलियो और इसाक न्यूटन ने अलग तरह की जो अप्रोच डेवलप करने तक ये माना जाता था। जब इसमें एग्जांपल में दिखा रखा है, जैसे ट्रॉली को हम पुश करते हैं तो वो आगे की तरफ चलती है, ड्रॉर को हम बाहर को खींचते हैं तो बाहर इस तरफ बाहर आता है खींचने के ऊपर, हॉकी स्टिक से हम हिट करते हैं बॉल को तो वो आगे की तरफ जाती है। तो ये पुश, पुशिंग, ये पुश कर रहे हैं हम, पुलिंग मतलब खींचना, ये पुल कर रहे हैं, और ये हिटिंग, हिट कर रहे हैं हम बॉल को। जो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में उसमें ऑब्जर्व करते हैं कि कोई एफर्ट लगाना पड़ता है हमें स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए, या अगर कोई चीज मूव कर रही है उसको एफर्ट लगाना पड़ता है हमें रोकने के लिए। तो ये हमें ज़्यादातर जो एक्सपीरियंस है ये हमारा मस्कुलर एफर्ट, मतलब हमें अपने मसल से या तो उसको पुश करना पड़ता है, हिट करना पड़ता है या पुल करना पड़ता है उसकी स्टेट ऑफ मोशन चेंज करने के लिए। स्टेट ऑफ मोशन चेंज करना मतलब अगर रेस्ट पे है तो उसको मोशन में आ जाए, अगर वो ऑलरेडी मूव कर रही है तो उसको रेस्ट पे लेके आना या एक्सेलरेट करना, डी एक्सेलरेट करना। तो स्टेट ऑफ मोशन चेंज करने के लिए हमें एफर्ट लगाना पड़ता है। तो ये जो कंसेप्ट ऑफ force है, ये push pull hit pull hit या पुल इन, इससे हम इसको एसोसिएट करते हैं।
तो अब force को जानते हैं कि है क्या चीज़ है ये। इसे हम ना तो टेस्ट कर सकते, ना स्मेल कर सकते, ना ही किसी ने force को मतलब आँखों से हम इसको देख सकते। तो ये क्या है? तो ये तभी होती है जब कोई किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्ट करी जाती है force. जैसे हम किसी को पुश, हिट या पुल करते हैं किसी चीज़ को तो ही उसके मोशन में कुछ चेंज आता है, तो हम एक्सपीरियंस कर पाते हैं force को। वो चीज़ मूव अगर स्टैटिक है या रेस्ट पे है तो मूव इसलिए करती है क्योंकि हमने force एक्ट की उस चीज़ के ऊपर, उस ऑब्जेक्ट पे। तो पिछले चैप्टर में हमने देखा था कि force किसी अगर चेंज किसी चीज़ पे लगाई जाए तो उसका मैग्नीट्यूड वेलोसिटी का उस ऑब्जेक्ट की हम चेंज कर सकते हैं। तो या तो धीरे चल रही है तो फास्ट हो सकती है या वो स्लो हो सकती है। तो change in direction of motion भी ला सकते हैं कि उस, उसकी जैसे इस जिस दिशा में जा रही है उस पर force लगाई जाए तो वेलोसिटी सपोज़ सेम है लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। तो ये भी हमें पता है कि force लगा के हम शेप या साइज़ ऑब्जेक्ट का चेंज कर सकते हैं। जैसे ये स्प्रिंग है, इसको force लगा के बाहर को खींचेंगे तो इसका जो है साइज़ लंबा हो गया, ये चेंज हो गया। ऐसे बॉल को हम शेप चेंज कर दी, हमने force लगाई तो उसको गोल से हमने इस तरह का ऑब्लोंग शेप दे दी। तो अब हम बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड फोर्सेस के बारे में जानते हैं। इस पे इस नीचे जो ड्राइंग या जो दे रखी है, इसमें टेबल पे हमने ब्लॉक रखा हुआ है लकड़ी का और दोनों तरफ़ स्ट्रिंग बाँध रखे हैं। एक अगर हम एक्स डायरेक्शन में force लगाते हैं तो ये एक्स डायरेक्शन में मूव करने लग जाएगा। ऐसे ही वाई डायरेक्शन की तरफ़ force लगा के हम खींचेंगे तो वाई डायरेक्शन की तरफ़ मूव करने लग जाएगा। अगर हम एक्स डायरेक्शन में जितनी force लगा रहे हैं, उस साथ के साथ साइमल्टेनियसली वाई डायरेक्शन में इक्वल अमाउंट की force लगाएँ तो ये मूव नहीं करेगा। तो इस पर्टिकुलर स्टेट में जो फोर्सेस दोनों तरफ़ एक्ट कर रही हैं, वो बैलेंस्ड फोर्सेस हैं। तो ये हमने पाया कि अगर किसी ऑब्जेक्ट पे बैलेंस्ड फोर्सेस एक्ट कर रही हैं तो वो मूव नहीं करेगा, वो उसी स्टेट में रहेगा। अगर मान लो ये रेस्ट की स्टेट में था तो स्टेट ऑफ़ रेस्ट में रहेगा। अगर कोई मोशन के अंदर है कोई ऑब्जेक्ट तो वो मोशन की स्टेट में रहेगी, वो मोशन उसका स्लो नहीं होगा, तेज नहीं होगा। लेकिन अगर हम एक तरफ़ इन दोनों में से एक्स या वाई की तरफ़ ज़्यादा खींचे और दूसरी तरफ़ कम खींचें, मतलब तो अनबैलेंस्ड फोर्सेस एक्ट करेंगे उस टाइम ब्लॉक के ऊपर, और जिस तरफ़ ज़्यादा force लग रही होगी वो उस तरफ़ मूव करने लग जाएगा। तो इससे हमें ये पता लगा कि जो ऑब्जेक्ट के अंदर स्टेट ऑफ़ motion उसकी जो चेंज होती है वो अनबैलेंस्ड अनबैलेंस्ड force जब उसके ऊपर एक्ट करती है तो स्टेट ऑफ़ motion उसकी चेंज होती है।
अब ये नीचे जो एग्जांपल दिए ये बहुत बड़ा जो बॉक्स है। अब ये बच्चे इसको ऊपर से धक्का मार रहे हैं इस तरफ़ राइट साइड में। तो जब हम धक्का मार रहे हैं क्योंकि ये बहुत भारी है तो ये मूव नहीं कर रहा। और भी हमने थोड़ा ज़ोर ज़ोर ज़्यादा लगाया, तब भी ये मूव नहीं कर रहा। लेकिन एक ऐसी पॉइंट के ऊपर जाके ये एकदम थोड़ा थोड़ा मूव करने लग जाएगा राइट साइड में। तो वो कहाँ गई फोर्स जो हम एक्ट कर रहे थे और ये मूव नहीं कर रहा था। तो इसका मतलब शुरू में इसमें जो जो लकड़ी का बॉक्स है और जो नीचे फ्लोर है, उसमें फोर्स ऑफ़ फ्रिक्शन है। तो जब शुरू के अंदर हम फोर्स लगा रहे थे ऊपर तो force of friction opposite direction में एक्ट कर रही थी। सपोज़ हम जितनी फोर्स ऊपर की तरफ़ लगा रहे थे, सरफेस और बॉक्स के बीच में भी फ्रिक्शन की फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही थी। तो ये बैलेंस्ड फोर्सेस हैं। हमने फोर्स बढ़ाई तो फ्रिक्शन की फोर्स भी बढ़ गई। लेकिन फ्रिक्शन की फोर्स से ज़्यादा हमने फोर्स जब इस पे लगाई तो वो अनबैलेंस्ड फोर्सेस हो गई और बॉक्स मूव करने लग गया। लेकिन हमारी फोर्स से के मुकाबले कम ही मूव कर रहा है। अगर ये फ्रिक्शन ना हो तो उतनी ही फोर्स में ज़्यादा भी मूव कर सकता है। तो ये अनबैलेंस्ड फोर्स लगाने के ऊपर ये बॉक्स मूव करने लग गया। ऐसे ही जब हम साइकिल चला रहे होते हैं, अगर हम पैडल मारना बंद कर दें तो हम देखेंगे कि साइकिल धीरे हो जाती है। तो ये कारण क्या है कि जो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट कर रही है ज़मीन और साइकिल के टायरों में, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रही है। तो अगर साइकिल को हमें लगातार चला के रखना है तो लगातार पैडल मारेंगे, मारना पड़ेगा हमें। तो हमें ऐसा लगता है कि जैसे कि किसी चीज़ को मोशन में रखने के लिए हमें कॉन्टिन्यूअस उसको फोर्स देनी पड़ेगी, लेकिन ये गलत जो चीज़ है। अगर फ्रिक्शन ना हो किसी सरफेस में, किसी चीज़ को जैसे वहाँ पे तो अगर जिस स्पीड से या जिस वेलोसिटी से वो चल रही है, हमेशा उसी वेलोसिटी से चलती रहेगी। और अगर हम उस पर फोर्स लगाएँगे और वो फोर्स अनबैलेंस्ड होगी, सपोज़ फ्रिक्शन की फोर्स अगर लग रही है तो उससे ज़्यादा फोर्स हो या तो उसके मोशन के अंदर चेंज आएगा, या तो वो एक्सेलरेट करेगी या उसकी हम जो फोर्स लगाएँगे उससे उसकी डायरेक्शन, अगर स्पीड भी सेम रहती है तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो सकती है उस फोर्स से। तो इसमें यह पता लगा हमें कि अगर कहीं कोई फ्रिक्शन नहीं है तो विदाउट फोर्स लगाए भी कोई चीज़ कांस्टेंट मोशन में रह सकती है, एक तो ये पता लगा। और दूसरा अनबैलेंस्ड फोर्स लगाने के ऊपर हम उसका मोशन चेंज कर सकते हैं, उसको एक्सेलरेट डी एक्सेलरेट कर सकते हैं, या फिर उसका हम डायरेक्शन ऑफ़ मोशन चेंज कर सकते हैं अनबैलेंस्ड फोर्स लगाने पे। laws of motion में जो फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ मोशन के बारे में जानते हैं, इसमें दो गैलीलियो जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने दो प्लेन्स लिए जो जिनके ऊपर फ्रिक्शन ना के बराबर हो, और एक ऑपोजिट एक प्लेन इस तरीके से है, उसके ऊपर से बॉल नीचे की तरफ़ रोल करके आएगी, एक प्लेन इसके ऑपोजिट है जो सेम हाइट का है। तो उसमें उन्होंने ये देखा कि जब हम यहाँ से इस बॉल को छोड़ते हैं तो वो नीचे आने के बाद उसी हाइट तक दूसरे प्लेन पे जाती है। तो इस एक्सपेरिमेंट में जो ये दूसरा प्लेन है, इसकी हाइट हम कम करते रहें और इसकी लेंथ बढ़ाते रहें तो हम देखेंगे कि वो ज़्यादा लेंथ तक बॉल, ज़्यादा दूर तक बॉल जाती रहेगी जब तक उसी हाइट पे रीच ना कर जाए, क्योंकि फ्रिक्शन तो हमने इस पे ज़ीरो कर रखी है अंदाजन। और अगर इसको करते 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 हम सेकंड जो प्लेन है इसको हॉरिजॉन्टल ही बना दें तो देखेंगे कि ये जो बॉल है ये हमेशा के लिए ही चलती रहेगी हॉरिजॉन्टल मोशन के अंदर, जब तक इस पे कोई एक्सटर्नल फोर्स ना, अनबैलेंस्ड फोर्स ना लगे। तो एक तो ये पता लगा कि कोई जो यूनिफॉर्म मोशन में चीज़ चल रही है उसके ऊपर कोई ज़ीरो अनबैलेंस्ड फोर्सेस लगती हैं, क्योंकि अनबैलेंस्ड फोर्सेस लगती तो वो या तो रुकती या उसकी स्पीड तेज होगी, क्योंकि वो सेम कांस्टेंट स्पीड पे चली जा रही है। एक्चुअल में जो हम एक्सपेरिमेंट करते हैं तो इसमें जो रेजिस्टेंस होती है ब्लॉक की, उसको थोड़ा हम कम कर सकते हैं कि जो बॉल्स हैं, जो उनको मार्बल बॉल स्मूथ ले सकते हैं, प्लेन को स्मूथ ले सकते हैं और लुब्रिकेट कर सकते हैं प्लेन को। इसके बावजूद भी हवा की फ्रिक्शन होती है, जो हवा भी रोकती है, तो प्रैक्टिकली हमें नहीं अचीव हो पाता। लेकिन अगर ये हम फ्रिक्शंस ना हो तो जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं उसी तरीके से ये बॉल्स बिहेव करेंगी। तो जो न्यूटन जो थे उन्होंने इसको गैलीलियो के जो एक्सपेरिमेंट को और आगे लेके गए, तो उन्होंने तीन लॉज प्रपोज जो करी जो गवर्न करती हैं मोशन ऑफ़ ऑब्जेक्ट्स को। ये फंडामेंटल लॉज हैं तीन। तो इन लॉज को Newton's law laws of motion भी कहा जाता है। तो फ़र्स्ट जो लॉ है वो स्टेट करती है कि कोई जो ऑब्जेक्ट है या तो वो रेस्ट पे रहेगी या अपने यूनिफॉर्म मोशन में स्ट्रेट लाइन के अंदर चलती रहेगी जब तक उसको कोई कंपेल ना करे बाय अप्लाइंग एक्सटर्नल फोर्स। तो उसका स्टेट ऑफ़ मोशन या तो रेस्ट है स्टेट ऑफ़ मोशन या उसका यूनिफॉर्म मोशन में चल रही है, तो इस स्टेट ऑफ़ मोशन को चेंज करने के लिए अगर फोर्स लगेगी तभी ये motion state of motion change होगा। तो ये हम देखेंगे कि जो भी ऑब्जेक्ट है वो रेजिस्ट करती है अपने स्टेट ऑफ़ मोशन को चेंज होने में। अगर वो रेस्ट पे है तो कोशिश करती है वो रेजिस्ट करेगी आगे मूव करने में। कोई चीज़ मूव कर रही है वो रेजिस्ट करेगी उसको रो, रोका जाए या उसकी डायरेक्शन चेंज की जाए। तो इस जो रेजिस्टेंस को नाम दिया गया इनर्शिया। तो इनर्शिया जो फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ मोशन है इसको लॉ ऑफ़ इनर्शिया भी कह सकते हैं। तो ये हम एक्सपीरियंस करते हैं, जैसे हम गाड़ी के अंदर जा रहे होते हैं, कार में हम जा रहे हैं तो कार में एकदम ब्रेक हम जब लगाते हैं तो कार तो रुक जाती है, लेकिन हमारा शरीर आगे की तरफ़ जाता है। वो इसलिए कि हमारा शरीर के अंदर जो इनर्शिया है, जब कांस्टेंट हम स्पीड के, एक हमारी बॉडी भी कार के साथ स्पीड पे चल रही थी तो कार रुक गई तो हमारी बॉडी रुकना नहीं चाहती, आगे की तरफ़ चलती रहती है। तो वो इनर्शिया के कारण है। तो इसलिए एक्सीडेंट्स भी हो जाते हैं तो ब्रेक बेल्ट लगाना ज़रूरी है। बेल्ट क्योंकि जब लगाते हैं तो बेल्ट एग्जर्ट करेगी फोर्स बॉडी को फॉरवर्ड मोशन को धीरे करने के लिए। एक और इनर्शिया की एग्जांपल है जो बस में, बस एकदम चलती है, वो इनर्शिया ऑफ़ रेस्ट की एग्जांपल है। तो उस टाइम जब बस चलती है तो बस भी रेस्ट पे होती है, हमारी बॉडी भी रेस्ट पे होती है। लेकिन बस एकदम चल पड़ती है तो बस मोशन में आ गई, हमारी बॉडी अभी भी रेस्ट पे है, हमारे पाँव क्योंकि बस से साथ टच कर रहे हैं तो पाँव मोशन में आ गए, ऊपर का शरीर हमारा इनर्शिया के कारण इनर्शिया है तो पीछे की तरफ़ ऐसे झटका लगता है हमें। तो बॉडी हमारी अपोज करती है उस मोशन को because of inertia. एक तीसरी एग्जांपल जो है वो अगर गाड़ी गोल घूमे, मान लो चौक पे या एकदम कोई बेंड आ जाए तो आप देखोगे कि हम बाहर की तरफ़ स्लिप होते हैं। कारण कि हमारी बॉडी स्ट्रेट लाइन में जा रही थी तो कार जब घूम गई तो स्पीड बेशक सेम है, लेकिन उसने डायरेक्शन चेंज करी। तो हमारी बॉडी उसको अपोज करेगी because of inertia, क्योंकि वो स्ट्रेट लाइन में जाना चाहेगी। इसलिए हम स्लिप होके जिस साइड मुड़ रही है उसके ऑपोजिट साइड ऐसे स्लिप होके बाहर की तरफ़ जाती है। तो ये भी ड्यू टू इनर्शिया है। तो जो कोई भी जो फैक्ट है कि बॉडी वो चाहेगी कि वो रेस्ट पे रहे जब तक उस पर कोई अनबैलेंस्ड फोर्स ना एक्ट करे। एक एक्टिविटी करते हैं, इसमें कैरम बोर्ड पे जो हम ये कैरम की जो सिक्के ले लो या कैरम की बोर्ड की जो गिट्टियाँ होती है, ये हमने रखी है एक के ऊपर एक, और जब स्ट्राइकर से सबसे नीचे वाली को हम तेज़ी से करते हैं तो देखेंगे कि नीचे वाली तो निकल जाती है, ऊपर वाली गिर जाएँगी सारी। वो किस लिए? वो इसलिए कि नीचे वाली आके जब नीचे वाली उससे टकराती है जो स्ट्राइकर तो जो कॉइन्स हैं वो नीचे वाला तो एकदम चला जाता है क्योंकि उस पर force एक्ट करी, ऊपर वालों में इनर्शिया होता है, वो इनर्शिया के कारण पीछे की तरफ गिर जाते हैं। एक और एक्टिविटी करते हैं, इसमें एक ये ग्लास टम्बलर के ऊपर हमने एक पाँच रुपए का सिक्का रखा एक कार्ड के ऊपर, ताश के पत्ते ले सकते हो, और इसको जब आप जोर की ऐसे मारेंगे उंगली से तो देखेंगे कि पत्ता तो चला गया और सिक्का गिलास के अंदर गिर जाएगा। तो इसलिए हुआ कि जो सिक्के में इनर्शिया था, जब कार्ड पे मारा तो वो मोशन ट्रांसफर नहीं हो पाया सिक्के में, और इनर्शिया होने के कारण सिक्का अंदर गिर गया गिलास में। तो और भी एक कर सकते हो आप, कोई जैसे टम्बलर किसी चीज में पानी ले लो और पानी को ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाओगे तो पानी देखोगे चारों तरफ गिर जाएगा ऐसे गोल गोल घुमाने से, वो भी इनर्शिया के कारण, क्योंकि हम टम, टम्बलर को तो ऐसे गोल घुमा रहे हैं लेकिन पानी कोशिश करेगा स्ट्रेट लाइन में मूव करने के लिए, क्योंकि जैसे मैं हमारी कार चौक पे घूम रही थी, हम बाहर को जा रहे थे, इसी तरीके से पानी भी इनर्शिया के कारण बाहर की तरफ गिर जाएगा। इसलिए जो जो कप जो के सॉसर होते हैं, कप के नीचे जो प्लेट रखी जाती है उसमें ग्रूव्स आप ग्रूव देखोगे आप होता है, वो इसलिए होता है ताकि कप उसमें फिट हो सके और इस तरह के जो सडन जर्क ना लगे कप के ऊपर। तो इनर्शिया और मास के बारे में जानते हैं। जो ऊपर हमने एक्टिविटीज और एग्जांपल्स देखी, उसमें हमने देखा कि जो ऑब्जेक्ट हैं वो रेजिस्ट करती हैं अगर उनके जो स्टेट ऑफ मोशन को हम चेंज करने की कोशिश करते हैं। अगर वो रेस्ट पे है तो रेस्ट पे ही रहना चाहेगी, अगर वो मूव कर रही है तो वो चाहेगी कि टेंड it it will tend कि वो मूव करती रहे। तो ये जो प्रॉपर्टी है जो ऑब्जेक्ट की, इनको हम इनर्शिया कहते हैं। तो क्या सारे ऑब्जेक्ट्स का इनर्शिया सेम होता है, वो हम जानते हैं, अब आगे जानने की कोशिश करते हैं, या नहीं होता। हमें पता है कि जैसे कोई खाली डब्बा है उसको हम धक्का लगाएंगे तो आसानी से लग जाता है। अगर कोई उसी डब्बे में मान लो किताबें भरी हुई हैं ऊपर तक, तो उसको हम ज्यादा जोर लगाना पड़ता है। ऐसे ही अगर कोई फुटबॉल को हम किक मारते हैं काफी दूर तक जाती है, लेकिन अगर पत्थर उतना ही बड़ा हो तो उसको हम किक मारेंगे तो वो थोड़ा सा जाएगा या क्या पता ना भी जाए, और बल्कि टांग को और हमारे जो पाँव पे चोट लग जाएगी। तो एक हमने ऊपर जो ये सिक्के पे एक्सरसाइज करी थी, इसमें पांच के सिक्के की जगह एक का सिक्का रखेंगे तो हम देखेंगे कि हमें और कम जोर लगाना पड़ता है, जो कार्ड पे ताश के पत्ते पे जो हमने उंगली से मारा था। अगर मान लो कोई फोर, अगर एक थोड़ी सी मान लो कोई घोड़ा गाड़ी है या इस तरह की कार्ट है, उसको हम धक्का लगाते हैं तो उसको कम force चाहिए एक तेज चलने के लिए। अगर उतनी force मान लो हम ट्रेन को लगाते हैं तो उस पर कुछ फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो इससे, इन चीजों से हमें ये समझ में आया कि जिस चीज का मास ज्यादा होता है तो उसका इनर्शिया भी ज्यादा होता है।
और तो इनर्शिया रिलेटेड है मास से। और तो हम किस तरीके से रिलेटेड है, हम इस, इसमें इसको इस तरीके से समराइज करेंगे कि जो इनर्शिया है वो नेचुरल टेंडेंसी है किसी ऑब्जेक्ट की कि रेजिस्ट करना अपने जो स्टेट ऑफ मोशन के अंदर कोई भी चेंज को रेजिस्ट करना, चाहे और या फिर रेस्ट को रेजिस्ट करना। मतलब जो उसका स्टेट ऑफ मोशन है, स्टेट ऑफ मोशन हो सकता है या तो रेस्ट है या वो किसी मोशन, किसी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, उसके अंदर कोई भी हम चेंज लाना चाहेंगे तो उस रेजिस्टेंस को इनर्शिया कहते हैं। तो जो मास है उस ऑब्जेक्ट का वो मेजर है उसके इनर्शिया का। अब सेकंड लॉ ऑफ मोशन के बारे में जानते हैं। जो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में तो हमें पता लगा कि अगर अनबैलेंस्ड फोर्सेस किसी ऑब्जेक्ट पे एक्ट करेंगी तो उसकी वेलोसिटी चेंज होगी, तो और जब वेलोसिटी चेंज होती है मतलब वो ऑब्जेक्ट एक्सेलरेशन एक्सेलरेट करेगी। तो अब हमें पता लग, लग चुका है कि जो एक्सेलरेशन है किसी ऑब्जेक्ट की वो डिपेंड करती है कि उसके ऊपर कितनी फोर्स अप्लाई की जाती है, और फोर्स को हम कैसे जो मेजर कर सकते हैं वो देखते हैं। तो अभी तक जो कुछ हमने ऑब्जर्वेशंस पहले देखी हैं, जैसे कि अगर हम देखें कि टेबल टेनिस की बॉल अगर प्लेयर को हिट करे तो उसे ज़्यादा दर्द नहीं होता, लेकिन अगर कोई क्रिकेट की बॉल मान लो जो स्पेक्टेटर देख रहे हैं उनको हिट करती है तो हो सकता है उनको चोट लगे। और ऐसे ही अगर कोई ट्रक खड़ा हो तो तो ज़्यादा उसके ऊपर कोई ध्यान देने की हमारा ध्यान नहीं जाएगा, लेकिन अगर ट्रक धीरे भी चल रहा हो, मान लो पाँच मीटर पर सेकंड की स्पीड पे चल रहा हो, तो भी उसके आगे कोई चीज आए तो ट्रक मतलब नुकसानदायक साबित हो सकता है, आदमी उसके नीचे आ जाए तो उसकी जान भी जा सकती है। तो क्योंकि उसका वजन, जो उसका मास बहुत ज़्यादा है ट्रक का। और एक और एग्जांपल देखते हैं कि जो बुलेट है उसका मास तो बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी वो अगर फायर की जाती है तो काफ़ी खतरनाक वो भी जान ले, लेवा साबित हो सकती है, क्योंकि उसकी मास बेशक कम है लेकिन वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो इन सब ऑब्जर्वेशन से हमें पता लगा कि जो इम्पैक्ट कोई ऑब्जेक्ट डालती है तो वो उसके मास और वेलोसिटी दोनों पे डिपेंड करता है। तो अगर किसी चीज को हमने एक्सेलरेट करना है ज्यादा, तो अगर उसका मास ज्यादा होगा तो उसको फोर्स भी ज्यादा चाहिए एक पर्टिकुलर वेलोसिटी तक लेके जाने के लिए।
तो दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि आ, कोई एक हमें क्वांटिटी की कुछ ऐसी हमें क्वांटिटी चाहिए जो मास और वेलोसिटी को आपस में जो, जोड़ सके। तो न्यूटन ने इंट्रोड्यूस किया एक नया जो चीज़ जिसको हम कहते हैं मोमेंटम। तो मोमेंटम किसी भी ऑब्जेक्ट का हम डिफाइन कर सकते हैं, वो प्रोडक्ट है उसके मास और वेलोसिटी का। तो मोमेंटम को अगर हम p कहें तो p is equal to M V P है मोमेंटम और m मास है, v velocity है। तो अगर ऑब्जेक्ट का मास ज़्यादा है, बेशक वेलोसिटी कम हो तो भी उसका मोमेंटम ज़्यादा होगा। जैसे ट्रक के केस के अंदर उसका मास बहुत ज़्यादा था ट्रक का, बेशक धीरे चल रहा था, फिर भी उसका मोमेंटम बहुत ज़्यादा ज़्यादा था। और गोली के केस में जो बुलेट थी उसके अंदर बेशक मास कम था लेकिन वेलोसिटी बहुत ज़्यादा थी तो भी वो खतरनाक थी। तो इससे हमें पता लगा मोमेंटम के बारे में। तो ये जो मोमेंटम है इसकी बोथ इसकी डायरेक्शन भी होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। तो डायरेक्शन तो वही होगी जो वेलोसिटी की डायरेक्शन है वही डायरेक्शन होगी, और मैग्नीट्यूड मतलब टोटल इसकी जो फिगर है। तो एसआई यूनिट जो है मोमेंटम की वो है किलोमीटर पर सेकंड। किलोमीटर तो मास कि, kilo sorry kilogram per second, kilogram metre per second. तो किलोग्राम तो मास से आ गया किलोग्राम, और वेलोसिटी की जो यूनिट है मीटर पर सेकंड वो जुड़ गई। तो मास और वेलोसिटी की दोनों की यूनिट्स जुड़ के kilogram metre per second unit होगी मोमेंटम की। क्योंकि अनबैलेंस्ड फोर्सेस लग रही हैं जो वेलोसिटी को चेंज करने में जो ऑब्जेक्ट की, तो इससे हमें ये पता लगता है कि जो अनबैलेंस्ड फोर्स जो जब लगती है तभी उसका मोमेंटम चेंज हो सकता है जो ऑब्जेक्ट का। तो एक और सिचुएशन कंसीडर करते हैं जिसके अंदर एक कार के अंदर मान लो बैटरी उसकी खराब हो गई है और उसको स्ट्रेट लाइन पे हम धक्का मार के उसकी स्पीड हम वन मीटर पर सेकंड तक लेके जानी है ताकि उसका इंजन स्टार्ट हो सके। तो अगर मान लो दो जने धक्का लगा रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए एकदम ऐसे झटका सा मारते हैं तो कार आगे की तरफ़ नहीं हिलेगी, और लेकिन उसको लगातार वो धक्का कुछ देर तक मारते रहते हैं तो कार आप देखोगे कि आगे की तरफ़ ज़्यादा चलेगी। मतलब उसमें चेंज ऑफ़ मोमेंटम कार का जब चल पड़ी तो चेंज ऑफ़ मोमेंटम आया कार के अंदर। तो इससे ये हमें पता लगा कि चेंज ऑफ़ मोमेंटम टाइम पे भी डिपेंड करता है कि कितनी जो अनबैलेंस्ड फोर्स लगाई गई वो कितनी देर के लिए लगाई गई, क्योंकि जब एकदम थोड़ी देर के लिए लगाई गई तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, अगर वही उतनी ही फोर्स ज़्यादा देर के लिए लगाई गई तो मोमेंटम में चेंज आया। तो ये सेकंड लॉ ऑफ़ मोशन है वो कहती है कि जो rate of change of momentum किसी ऑब्जेक्ट का है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि कितनी अनबैलेंस्ड फोर्सेस लगाई जा रही हैं डायरेक्शन, उस डायरेक्शन के अंदर। तो मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन अब हम देखते हैं सेकंड लॉ ऑफ मोशन के अंदर। सपोज जो ऑब्जेक्ट का मास है वो m है और वो स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है और यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड वेलोसिटी से आगे, आगे बढ़ रहा है। फाइनल वेलोसिटी उसकी v है और t टाइम तक उस जो हम ये मोशन है, और उस, इस दौरान उस पर कांस्टेंट force लग रही है F जो कि बराबर लग रही है और t टाइम तक ही लगी है। तो इनिशियल मोमेंटम उसका हो गया P1 हो गया mass into velocity m into initial velocity u, final momentum हो गया mass into final velocity v। तो चेंज कितना हुआ मोमेंटम में, P2 change in momentum proportional हो गया P2 minus P1, इनके वैल्यू पुट करी हमने तो mv minus mu, m common आ गया, m multiply by v minus u। तो जो रेट ऑफ, अभी हमने जो पीछे देखा कि rate of change of momentum directly proportional है, force के, तो ये force is proportional rate of change of momentum, तो इसमें ये ऊपर से यहाँ आ गया m multiply by change in velocity divide by time. तो ये प्रोपोर्शन का साइन चेंज करके हमने इक्वल टू डाल दिया और ये कांस्टेंट के लिख दिया, और तो force equal to constant K multiply by mass into acceleration बन गया। तो इसकी एसआई यूनिट जो force की है वो हो जाएगी kilogram metre per second square. तो किलोग्राम मास से आ गया और एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया। तो force की यूनिट जो हम इस तरीके से चूज करते हैं कि जो के की वैल्यू वन बन जाए, तो हम force की वन यूनिट को इस तरह डिफाइन करेंगे कि जितनी हमें force चाहिए एक केजी के मास को वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करने के लिए, उस यूनिट, उसको हम एक force की यूनिट बोलेंगे। तो one unit of force is equal to K multiply by one K G multiply by one metre per second square. तो के वन बन जाएगा अगर हम ये जो ऊपर जो डेफिनेशन के हिसाब से। तो जो इस यूनिट ऑफ force को न्यूटन भी कहा जाता है, तो force की यूनिट है न्यूटन और वो इक्वल है one newton is equal to one kilogram metre per second square के बराबर। तो जो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है वो यूज़ कर सकते हैं हम force मेजर करने के लिए और force, मास और एक्सेलरेशन का रिलेशन आपस में जानने के लिए। तो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी ये सेकंड law of motion हम काफ़ी जगह देखने को मिलता है। जब क्रिकेट बॉल जब कैच करता है तो आपने देखा होगा फील्डर उसको हाथ को बॉल के साथ नीचे लेके जाता है इस तरीके से। वो इस, इसलिए है कि उस, वो एकदम हाथ को स्टेबल रखेगा तो मास एक्सल डी एक्सलरेट करने के लिए बॉल को कम टाइम मिलेगा तो मोमेंटम उसका ज़्यादा होगा तो उसके हाथों को चोट लगेगी। जब वो नीचे की तरफ़ हाथ बॉल के साथ लेके जाता है तो उसको टाइम ज़्यादा मिल गया तो इम्पैक्ट भी कम होगा हाथ के ऊपर और उसे कैच करने के लिए टाइम भी ज़्यादा मिल गया। तो ये है, क्योंकि फाइनल वेलोसिटी इस केस के अंदर ज़ीरो है, इनिशियल वेलोसिटी काफ़ी हाई है और फाइनल वेलोसिटी ज़ीरो है तो वो टाइम इंटरवल नीचे की तरफ़ हाथ करने से बढ़ जाता है। ऐसे ही और एग्जांपल है कि जैसे एथलेटिक इवेंट्स में जो एथलीट छलांग मारते हैं तो दूसरी की तरफ़ या तो गद्दा रखा होता है या फिर रेत होती है तो वो भी इसीलिए है कि उन्हें एथलीट का जो टाइम थोड़ा ज़्यादा मिल जाए उसको रेस्ट पे आने के लिए, रेस्ट का मतलब ज़ीरो वेलोसिटी पे आने के लिए, उससे जो rate of change of momentum जो है वो कम हो जाएगा और चोट कम लगेगी। और जो फ़र्स्ट law of motion जो थी, हम वो ये सेकंड लॉ से फ़र्स्ट law of motion भी डिराइव कर सकते हैं। जैसे force is equal to mass into acceleration, acceleration is difference in velocity divide by time. तो ये टी इधर आ गया तो force into time is equal to mass into final velocity minus mass into initial velocity. अगर force हम उस ऑब्जेक्ट पे लगा ही नहीं रहे तो लेफ़्ट साइड ज़ीरो बन गई और ये इधर आ जाएगा तो m u is equal to m v, m cancel हो जाएगा तो u is equal to v। मतलब अगर किसी चीज़ पे हम force नहीं लगा रहे तो उसकी initial velocity u final velocity v के बराबर ही रहेगी हमेशा, और टाइम जितना मर्ज़ी हो, तो टाइम जितने मर्ज़ी आप बढ़ाते रहो तो इनफाइनाइट टाइम के लिए जब तक कोई एक्सटर्नल force ना लगे तो इनिशियल वेलोसिटी मास u हमेशा फाइनल वेलोसिटी के, के आसपास रहेगी। अगर इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो थी तो और force नहीं लग रही तो फाइनल वेलोसिटी भी v भी ज़ीरो ही रहेगी। मतलब कोई चीज़ खड़ी है उस पर कोई एक्सटर्नल force नहीं लग रही तो हमेशा के लिए जब तक उस पर कोई force नहीं लगती वो खड़ी रहेगी। ऐसे ही कोई अगर कांस्टेंट फिक्स्ड मान लो वेलोसिटी से कोई चीज़ जा रही है और उसको, उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल force नहीं लगती तो हमेशा के लिए वो चलती रहेगी। तो ये सेकंड law of motion से हम फ़र्स्ट law of motion भी डिराइव कर सकते हैं।